जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube चैनल Gyanalay पर। दोस्तों, आज हम लोग calendar का पार्ट टू पढ़ने वाले हैं और इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन हमसे प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उन सभी को आज हम लोग इस वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे और नए नए प्रकार के क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं उन सब क्वेश्चनों को आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों, इसके पहले आप लोगों को पार्ट नंबर वन देख लेना चाहिए कि उसमें बेसिक चीज़ें बताया गया है calendar में कि क्या चीज़ें हमसे बेसिक में पूछे जाते हैं। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली हमसे पूछ लिए जाते हैं, फैक्ट्स फैक्चुअल होते हैं। तो अब आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं और इस फार्मूले की सहायता से देखते हैं कि कैसे हम लोग calendar से अगर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं तो उनको हमको कैसे सॉल्व करना है। तो आइए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं और इसको देखने की कोशिश करते हैं। तो हमारे पास दोस्तों एक फार्मूला है वाई एल सी डी, यानी कि Y plus L plus C plus D by seven. ये फार्मूला क्या है, कैसे इसके माध्यम से हम लोगों को सॉल्व करना है, आइए अब हम लोग इसको वन बाई वन समझते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को दिख रहा है y plus L plus C plus D by seven. यहाँ y से मतलब है दोस्तों जो आपको गिवन ईयर होगा उस गिवन ईयर से एक कम करके लिख देना है। जैसे जो भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे एग्जाम्स में, जो ईयर होगा उससे एक वर्ष हमेशा कम करके यहाँ पर आपको लिखना है। फिर L की वैल्यू यहाँ पर आपको कैसे पता चलेगा, तो ये जो आप y की वैल्यू निकालोगे इसी को अगर हम आप फोर से डिवाइड कर दोगे तो यहाँ से आपको L की वैल्यू मिल जाएगी। अब इसके बाद में हम लोग आ जाते हैं सी। सी फॉर होता है सेंचुरी कोड, जो भी आपको सेंचुरी दिया जाएगा, जैसे उन्नीसवीं शताब्दी हो गया, अठारहवीं हो गया, दो हज़ार हो गया, तो इन सब शताब्दी को आप लोगों को चार सौ से डिवाइड करना है। चार सौ से डिवाइड करने के बाद में अगर आपके पास रिमाइंडर ये फोर आने की पॉसिबिलिटी है, एक रिमाइंडर आ सकता है सौ, दो सौ, तीन सौ और जीरो। किसी भी नंबर को अगर हम डिवाइड करते हैं तो जिस नंबर से डिवाइड करते हैं उससे एक हमेशा कम ही रिमाइंडर आता है। तो यहाँ से ये चार कंडीशन बन सकता है रिमाइंडर आने का। तो आप लोगों को इस सी के स्थान पर अगर सौ आएगा तो फाइव रख देना है, दो सौ आएगा तो तीन रख देना है, तीन सौ आएगा तो एक रख देना है, जीरो आएगा तो इस कंडीशन में आपको जीरो ही रखना है। अब आइए हम लोग समझ लेते हैं डी। डी क्या चीज़ है, जो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे मान लो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पूछ लिया जाए कि आपको कौन सा दिन था, तो यहाँ पर y plus L plus C का वैल्यू रखोगे, इसके बाद में हम d को बात बताने वाले हैं। तो d मतलब एक जनवरी से स्टार्ट करोगे और जिस डेट तक पूछा जाएगा उस वहाँ तक का टोटल डेट निकाल, टोटल दिन निकालोगे कि कितना दिन का ये गैप है। इसके बाद में उन सभी को यहाँ पर रख करके सेवन से डिवाइड कर देना और जो भी आएगा वही आपका आंसर हो जाएगा। जब सेवन से डिवाइड करोगे तो जीरो, जीरो से लेकर के सिक्स तक रिमाइंडर आने की पॉसिबिलिटी होती है। तो जीरो अगर आ जाएगा, जीरो और सेवन का मतलब ध्यान रखिएगा केवल व केवल एक ही होता है, रविवार होता है। एक आ जाएगा तो सोमवार हो जाएगा। ये इतने कंडीशन आपके पास बन सकते हैं, zero one two three four five six and sorry जीरो या सेवन। ध्यान रखिएगा जीरो या सेवन का मतलब दिन सेम होगा, रविवार होगा, और वन का मतलब सोमवार होगा, दो का मतलब मंगलवार होगा, और तीन का मतलब बुधवार होगा, चार का मतलब बृहस्पतिवार होगा, पाँच का मतलब शुक्रवार होगा, और छः का मतलब शनिवार होगा। जब इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करोगे तो आपके पास जो रिमाइंडर बचेंगे या तो जीरो बचेगा या फिर one two three four five six, ये इतने ही पॉसिबिलिटी हैं आपके पास। चूँकि जो नंबर ऑफ डेज होते हैं वो सेवन होते हैं, जीरो या सेवन आएगा तो उसके स्थान पे आप लोगों को रविवार रखना है। अगर ये नहीं आते हैं, वन आ जाता है तो वन पर आपको लिखना है सोमवार, दो आ जाता है तो मंगलवार, अगर थ्री आ जाता है तो बुधवार, फोर आता है तो बृहस्पतिवार, अगर फाइव आता है तो शुक्रवार और सिक्स आता है तो शनिवार। चूँकि जो नंबर ऑफ डेज होते हैं सोम मंगल बुध, वन से काउंट करते हैं हम सोम को, इसके बाद में दो तक ऐसे काउंट, दो तीन चार ऐसे काउंट करते हुए हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। तो आई होप दोस्तों ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी कि इसी फार्मूले के सहायता से हम लोग कैसे पूरा calendar सॉल्व कर सकते हैं। तो एक बार हम आपको और बता दे रहे हैं, ये वाई जो है, जो आपसे गिवन ईयर होगा उससे एक वर्ष हमेशा कम करके रखोगे। इसी को अगर फोर से डिवाइड कर दोगे वाई को तो यहाँ से आपको एल की वैल्यू मिल जाएगी। अगर आप यहाँ पर देखोगे सी लिखा है, इस सी की वैल्यू आपको कैसे निकालना है, जो भी आपको सेंचुरी ईयर दिया जाएगा उसको आप 400 से डिवाइड करोगे तो इस कंडीशन में चार कंडीशन बनते हैं रिमाइंडर आने पर। अगर रिमाइंडर 100 आता है तो 5 लिखोगे, 200 आएगा तो 3 लिखोगे, 300 आएगा तो 1 लिखोगे, अगर 0 आएगा तो 0 रख दोगे। ये हो जाएगी सी की वैल्यू। प्लस डे, यहाँ पर डे जो जिस जो डे आपको जो स्पेसिफिक डेट आपसे पूछा जाएगा, 1 जनवरी से काउंट करोगे, 1 जनवरी से पूछे गए दिनों के मध्य में टोटल कितने दिन होते हैं उनको निकाल करके यहाँ पर रख देना, 7 से डिवाइड कर देना है। इसके बाद में जो भी इसको यहाँ पर जब इसको डिवाइड करोगे तो इतने कंडीशन हो सकते हैं जो आपसे शेष बचेंगे। अगर 0 या 7 होगा तो इस कंडीशन में रविवार होगा, 1 आएगा तो सोमवार, 2 आएगा तो मंगलवार, 3 होगा तो बुधवार, 4 होगा तो बृहस्पतिवार, 5 शुक्र और 6 पे शनिवार। ये रहे दोस्तों हमारे फार्मूले के कुछ बेसिक, हमने इसको समझाने की कोशिश की है। अब आइए हम लोग इसको फार्म एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं, वहाँ से चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी। तो दोस्तों हमसे क्वेश्चन एक पूछा गया है कि 15 अगस्त 1947 को कौन सा दिन था। ये आप क्वेश्चन देख पा रहे हो कि पूछा गया है 15 अगस्त 1947 को कौन सा दिन था।
यानी कि अब हमको बताना है दिन कि 15 अगस्त 1947 को कौन सा दिन था। इसी तरह से हमसे क्वेश्चन पूछे गए हैं और पूछे भी जाते रहे हैं, पूछे भी जाएंगे, पॉसिबिलिटी है। तो इसको हमको कैसे सॉल्व करना है इसी फार्मूले की सहायता से, आइए अब हम लोग इसको समझते हैं। तो सबसे पहले हमने बताया कि क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लेना है, इसके बाद में इस फार्मूले में हमें पुटअप कर देना। फार्मूला क्या है, Y L C D, Y L C D by seven. इसके बाद में जो भी रिमाइंडर आएंगे हमने यहाँ पर आपको कंडीशन बताया। अब इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। तो क्वेश्चन है हमारे पास 1947। हमने बताया यहाँ पर जो y की वैल्यू होगी ये ईयर की होगी और यहाँ पर 1947 यानी कि 19वीं शताब्दी की ये बात कर रहा है। तो यहाँ पर 47 से हमें एक कम करके लिखना है, तो 47 से एक कम करके जब लिखोगे तो यहाँ पर आ जाएगा वैल्यू 46। अब हमें निकालना है L की वैल्यू। L की वैल्यू निकालने के लिए इसी 46 को अगर आप डिवाइड कर दोगे किससे, 4 से। जब 4 से डिवाइड कर दोगे तो 4 वन जा 4, यहाँ से ये कैंसिल आउट हो गया, सिक्स फोर टू जा, सॉरी फोर वन जा फोर। अब यहाँ से रिमाइंडर आ गया 2। यहाँ एक चीज़ आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा कि यहाँ हमें इस रिमाइंडर से कोई मतलब नहीं है, हमें केवल व केवल क्वोशेंट यानी कि भागफल से मतलब है, हमें भागफल से मतलब है, हमें रिमाइंडर से इस क्वेश्चन में कोई भी प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। तो ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर हम लोग हमेशा क्वोशेंट को पुटअप करेंगे, जो यल की वैल्यू होगी वो हमेशा भागफल। तो यहाँ पर जब हमने 46 को, उम, 4 से डिवाइड किया तो भागफल हमें मिल गया 11। यहाँ पर हमने पुटअप कर दिया 11। अब इसके बाद में हमको लिखना है सी। सी फॉर होता है सेंचुरी कोड। सेंचुरी कोड आपको कैसे लिखना हमने बताया, जो भी शताब्दी होगी, यहाँ पर शताब्दी है 19वीं शताब्दी, तो 1900 को अगर आप लोग 400 से डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा आपके पास चार चौके सोलह सौ। यहाँ से आपको रिमाइंडर मिल रहा है 300, और जैसे ही 300 आप लोग देखोगे, हमने बताया सी की वैल्यू 1 पुटअप करोगे, तो यहाँ से प्लस करके सी के स्थान पे आपको लिख देना है 1। अब इसके बाद में आपको लिखना है कि नंबर ऑफ डेज, यहाँ पर 15 अगस्त पूछा गया। 15 अगस्त से उन्नीस, प-, अ, सॉरी, 1 जनवरी से 15 अगस्त तक जितने भी डेज हैं उनको आपको लिख लेना। अब यहाँ पर लिखने का दो प्रोसेस है, या तो आप टोटल उस पूरे डे को लिख लो, स्पेसिफिक डे को, यानी कि एक मंथ में जो भी टोटल डेज है, जैसे जनवरी है उसको आप टोटल 31 लिख सकते हो, फरवरी 28 लिख सकते हो, जो भी मंथ का डेट होगा उसी के अकॉर्डिंग। मार्च है इसके बाद में उसमें 31 लिख सकते हो, या फिर चूंकि आप लोग जानते हैं कि जो, अम, डेज होते हैं, नंबर ऑफ डेज होते हैं, जैसे संडे मंडे ट्यूसडे, ये आफ्टर 7 डेज के क्या होते हैं, रिपीट होते रहते हैं, 7 दिनों के बाद में रिपीट होते रहते हैं, तो इनको आप लोग 7 से डिवाइड करके भी लिख सकते हो। ऐसा हम लोग क्यों करते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पर थोड़ी सी ये, अ, कैलकुलेशन छोटा हो जाएगा, इसलिए हम इसको रख लेते हैं, दोनों से आंसर सेम ही आने वाले हैं।
तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जैसे जनवरी होता है, जनवरी इकतीस का मंथ होता है, तो इकतीस को अगर हम सेवन से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ से आ जाएगा सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और यहाँ से आ जाएगा रिमाइंडर थ्री। जो भी मंथ होंगे उनको हम लोग ऐसे सेवन से डिवाइड कर देंगे, जो रिमाइंडर आएगा वही केवल हम लोग यहाँ पर लिखेंगे। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना, चूँकि ये जनरल ईयर है, लीप ईयर है नहीं, तो इसलिए इसमें जो फरवरी होगा अट्ठाईस दिन का होगा। अगर हम अट्ठाईस को सात से डिवाइड करेंगे तो जीरो आ जाएगा। इसके बाद में आएगा मार्च इकतीस का होता है, डिवाइड करेंगे तो थ्री आ जाएगा। अप्रैल तीस का होता है, डिवाइड करेंगे तो टू आ जाएगा। इसके बाद में आता है मई, मई में थर्टी वन डेज होते हैं, थ्री आ जाएगा। जून में तीस दिन होते हैं तो यहाँ से दो आ जाएगा। जुलाई में इकतीस होते हैं तो तीन आ जाएगा। अब यहाँ पर देखो पंद्रह अगस्त पूछा गया, पंद्रह अगस्त को आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आप टोटल कंप्लीट पंद्रह भी लिख सकते हो और अभी हमने बताया कि सात दिनों में क्या होते हैं, रिपीट होते रहते हैं, इसलिए आप यहाँ पर पंद्रह को भी अगर ऐसे डिवाइड कर दोगे सात से तो सात दूनी चौदह, पंद्रह में से चौदह घटाओगे तो ये यहाँ पर आपको हमेशा केवल व केवल क्या लिखना है, रिमाइंडर लिखना है। अब इसको आपको क्या कर देना है, सात से डिवाइड कर देना है। तो जब आप इसको सात से डिवाइड करोगे तो यहाँ पर अब आपके पास भी पुनः दो पॉसिबिलिटी बन गई। इन सबको आप जोड़ के साथ से डिवाइड कर सकते हो या फिर इनको अलग-अलग ऐसे सेवन से डिवाइड कर दोगे। क्योंकि ऐसा हम क्यों करते हैं, क्योंकि कैलकुलेशन छोटा हो जाता है। देखिए कैसे करते हैं, जैसे इधर आप देखोगे तो थ्री थ्री और वन ये हो गए सेवन, जिनका सम सेवन हो जाएगा उनको आप कैंसिल आउट करते हुए आगे बढ़ जाना। जैसे three plus three six plus one seven ये कैंसिल आउट हो गए, two plus two four plus three seven ये कैंसिल आउट हो गए। यहाँ पर देखो इलेवन प्लस थ्री ये हो गया फोर्टीन, ये कैंसिल आउट हो गया। यहाँ पर फोर्टी सिक्स प्लस वन ये हो गया टोटल फोर्टी सेवन। फोर्टी सेवन को आपको डिवाइड करना है सेवन से। जब फोर्टी सेवन को आप लोग सेवन से डिवाइड करोगे तो सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, यहाँ से आ जाएगा फाइव। यहाँ से रिमाइंडर क्या आ गया दोस्तों फाइव। जब आपने इसको डिवाइड किया तो आपको जो आंसर मिला वो टोटल आ गया रिमाइंडर फाइव। यानी कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद में यहाँ मिला फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन से फोर्टी टू आप सब्ट्रैक्ट किए यानी कि सिक्स टाइम गया और यहाँ पर आ गया रिमाइंडर फाइव। अब जैसे ही इस क्वेश्चन का रिमाइंडर आप लोग फाइव देखोगे, हमने बताया कि ये फाइव पे जो नंबर ऑफ डेज अब कौन से आएंगे। हमने बताया आपको कि जीरो पर आएगा सोमवार, दो पर आएगा मंगलवार, तीन पर आएगा बुधवार, चार पे बृहस्पतिवार, पाँच पे शुक्रवार और छः पे शनिवार। इसी के अकॉर्डिंग इसका हमें आंसर कर देना। तो चूंकि फाइव आ गया है तो फाइव पे कौन सा दिन हो जाएगा, शुक्रवार हो जाएगा।
क्या आ जाएगा दोस्तों, शुक्रवार आ जाएगा। तो इस तरह से अगर जो दिन हमसे पूछा गया कि 15 अगस्त 1947 को कौन सा दिन था, तो हमारा उत्तर हो गया शुक्रवार। आई होप दोस्तों आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। इसको एक बार दो बार आप लोग देख लीजिएगा, ये ऑटोमेटिक आपको समझ में आ जाएगा। अब आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और उसको इसी फार्मूले की सहायता से सॉल्व करते हैं, जो कि अभी हम जो भी क्वेश्चन ले रहे हैं ये सभी किसी न किसी स्टेट पीसीएस के या किसी एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चन है दोस्तों। तो आइए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और इसी ही बेहतरीन अंदाज में हम लोग उसको सॉल्व करते हुए आगे बढ़ते हैं। आइए दोस्तों अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट की नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करने वाले हैं। देखिए हमसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है सेकेंड अक्टूबर 1869 को, यानी कि 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को कौन सा दिन था, यानी कि जो गांधी जयंती है उस दिन यह कौन सा दिन था। तो इसको हमको कैसे सॉल्व करना है, तो सबसे पहले हमने बताया आपको y plus L plus C plus D by seven, इसी के माध्यम से हमको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि ये जो ईयर होगा इससे एक वर्ष हमेशा कम करके लिख देंगे। तो एक वर्ष इससे कम करके लिखेंगे तो आ जाएगा 68 प्लस अब हमको चाहिए एल की वैल्यू। एल को हमने बताया इसी को 4 से डिवाइड कर देना। जब 68 को आप 4 से डिवाइड करोगे तो 4 वन जा 4, यहाँ से आ गया 2 8 और 4 से बन जा 28। तो यहाँ से आ गया दोस्तों टोटल 17। इसको क्या किया हमने एल की वैल्यू निकालने के लिए इसी को 4 से डिवाइड कर दिया। प्लस सी मीन्स होता है सेंचुरी कोड। सेंचुरी कोड 1800 को जब अगर आप लोग 400 से डिवाइड करोगे तो आएगा रिमाइंडर 200। कैसे, चार चौके सोलह सौ, सोलह सौ प्लस दो सौ अट्ठारह सौ हो जाएगा। तो यहाँ से रिमाइंडर आ गया 200। 200 के लिए हमने आपको कोड बताया था, याद रखोगे कि एक, एक सौ आएगा तो उस पर आएगा कोड 5, और आएगा 200 तो उस पर 3, 300 पर क्या होता है 1 होता है। और इस कंडीशन में अगर जीरो आ जाता है तो आपको वहाँ पर हमेशा जीरो लिखना है। तो हमने बताया आपको कि अब यहाँ पर आ गया है अठारह सौ, अठारह सौ को जब आप डिवाइड करोगे 400 से तो आएगा रिमाइंडर 200। इस कंडीशन में आपको यहाँ पर लिखना है थ्री, दो सौ के सी के स्थान पे जो आपको सेंचुरी कोड लिखना है वो आपको लिखना है टोटल थ्री, यानी कि 200 आ गया था इसलिए हमने यहाँ पर सेंचुरी कोड लिख दिया थ्री। अब हमको लिखना है नंबर ऑफ डेज, यानी कि 1 जनवरी से 2 अक्टूबर के मध्य में टोटल कितने दिन थे वही अब हमको यहाँ पर लिखने हैं। तो यहाँ से हम लोग काउंट करते हैं। यहाँ पर देखिए एक चीज़ होता है, आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा कि जब भी जून के बाद में काउंट आएगा, जून के बाद जो भी मंथ आएगा, अगर लीप ईयर नहीं है जनरल ईयर होगा, उसकी बात मैं कर रहा हूँ। तो एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना कि 1 जनवरी से लेकर के जो जून मंथ होता है वहाँ तक जो नंबर ऑफ डेज होते हैं वो टोटल 6 होते हैं। क्या होते हैं? 6। यानी कि 1 जनवरी से जो जून तक होता है, 30 जून तक, वहाँ तक आप अगर नंबर ऑफ डेज निकालोगे तो टोटल 6 डे डिफरेंस डेज आते हैं जो, उसको अगर आप 7 से डिवाइड करोगे तो यहाँ पर 6 आते हैं। तो 1 जनवरी से लेकर के 30 जून तक आप लोग चाहे तो अलग-अलग डे का रखो, जैसे 31 जनवरी, जनवरी में 31 दिन रखो, फरवरी में 28 रखो, ये सब रख सकते हो। या फिर उसको आप लोग शॉर्ट फॉर्म में ऐसे यहाँ पर इसको सॉल्व करके शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हो 6, यानी कि 1 जनवरी से 30 जून तक कितने हो जाएंगे, 6 हो जाएंगे। अब इसके बाद में आता है जुलाई, जुलाई होता है 31 का, तो यहाँ पर 3 लिख दोगे। और इसके बाद में आता है अगस्त भी कितने का होता है, 31 का, तो यहाँ पर 3 लिख दोगे। इसके बाद में सितंबर 30 का होता है, 2 लिख दोगे। इसके बाद में हमसे 2 अक्टूबर का पूछा ही गया है तो इसको हम ऐसे 2 लिख देंगे। ये चीज़ दोस्तों हम आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। ये हमने क्यों डायरेक्टली यहाँ पर 6 लिखा, ये चूंकि दोस्तों तीस इकतीस जनवरी जो है उसको 7 से डिवाइड करोगे तो 3 आएगा। इसी तरह से सभी मंथ को ऐसे जो डिवाइड 7 से करते हुए चलोगे तो जून तक 6 डेज आते हैं, नंबर ऑफ डिफरेंट डेज। तो यहाँ से आप इसको लिख सकते हो। इसके बाद में अब आपको इसको सॉल्व करना है, तो टू प्लस टू फोर हो गया, four plus three seven cancel out हो गया। यहाँ से six plus, three, six plus three यहाँ से देख लो नाइन हो गया, नाइन प्लस थ्री ट्वेल्व हो गया। ट्वेल्व यानी कि जब सेवन से डिवाइड करोगे तो यहाँ से आ जाएगा फाइव, तो सेवनटीन प्लस फाइव हो गया ट्वेंटी टू, यहाँ से डिवाइड करोगे तो आ जाएगा वन। ये सिक्सटी एट प्लस वन हो गया सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन को आपको करना है सेवन से डिवाइड, तो सेवन से करोगे तो सात नवम तिरसठ, यहाँ से आपको जो मिलेगा रिमाइंडर आ जाएगा सिक्स। यहाँ से दोस्तों आप लोगों ने देखा कि आपको जो रिमाइंडर मिला वो आ गया सिक्स। तो इस तरह से दोस्तों जब आपको सिक्स मिल गया तो हमने आपको बताया था कि जो एक जीरो आएगा या सेवन आएगा तो उस पर आप लोगों को रविवार आंसर करना है। अगर रिमाइंडर एक आ रहा है तो आपको सोमवार आंसर करना है, दो आ रहा है तो मंगलवार, तीन पे बुधवार, चार पे बृहस्पतिवार, पाँच पे शुक्रवार और छः पे शनिवार। तो इस तरह से साथियों इस क्वेश्चन का जो आंसर होने वाला है सिक्स रिमाइंडर पर शनिवार इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो I hope दोस्तों ये चीज़ें आपको अच्छी सी समझ में आ गई होंगी। ये यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना, ये हमेशा शॉर्ट फॉर्म ही आपको यूज करना है reasoning में। चूँकि नंबर ऑफ डेज डिफरेंट निकालना था तो हमने यहाँ से एक जनवरी से तीस जून तक 30 जून तक। जो नंबर ऑफ डेज होते हैं, अगर जनरल ईयर होगा तो आप इसके स्थान पे 6 लिख सकते हो, अगर फ-, अ, लीप ईयर होगा तो आपको यहाँ पर 0 लिखना है या 7 लिखना है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अब यहाँ से आप लोग ऐसे निकाल सकते हो जो भी मंथ पूछा जाएगा, ऐसे 7 से डिवाइड करके जो रिमाइंडर डेट, डेट होगा, निम-, रिमाइंडर दिन जो होगा बचेगा, वही आप लोग यहाँ पर लिखते हुए ऐसे आगे बढ़ जाओगे। तो ये हो गया दोस्तों दूसरा क्वेश्चन, यानी कि सेकेंड अक्टूबर 1869 को कौन सा दिन था, शनिवार। अब हम लोग बढ़ जाते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ और उसको भी इसी क्वेश्चन के माध्यम से हम लोग इसी फार्मूले की सहायता से सॉल्व करने वाले हैं। आइए दोस्तों अब हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और इसको इसी फार्मूले के माध्यम से सॉल्व करने वाले हैं। आइए अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो हमारा सेकंड क्वेश्चन क्या है कि 26 जनवरी 2022 को कौन सा दिन था। इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछ लिए जाए कि 26 जनवरी 2022 को कौन सा दिन था। अब किस कैसे सॉल्व करना है, प्रोसेस वही है, फार्मूला वही है, सेम कॉन्सेप्ट है, इसी पर हमको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले क्या करना है, इस जो ईयर है 2022 यानी कि जो 22 ईयर है इसको हमें एक वर्ष कम करके लिखना है। तो एक वर्ष जैसे ही कम करके लिखोगे आ जाएगा 21, और 21 को आपको L की वैल्यू चाहिए, y plus L plus C plus D by seven, यानी कि y की वैल्यू तो हो गई 21, एक वर्ष कम करके लिखना है। अब लिखना है L की वैल्यू, L की वैल्यू कर निकालने के लिए क्या करोगे, y को 4 से डिवाइड कर दोगे, 4 से डिवाइड करोगे तो 21 को 4 से डिवाइड करोगे तो हमें केवल भागफल से मतलब है, तो चार पच्चे बीस केवल ये लिख देंगे। अब हमें चाहिए सेंचुरी कोड। सेंचुरी कोड क्या है, 2000। 2000 को यानी कि जब आप 400 से डिवाइड करोगे तो चार पच्चे बीस, ये टोटल कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा। इस कंडीशन में आपको रिमाइंडर 0 मिलेगा और यहाँ से आपको आंसर क्या कर देना है, जो सी की होगी सेंचुरी जो कोड आपको यहाँ पर लिखना था वो आप यहाँ पर लिख दोगे 0। तो यहाँ से आप लिख सकते हो सी के स्थान पे 0। जब भी, भी आपसे क्वेश्चन में 2000 बोला जाएगा, आँख आप लोग आँख मूंद करके डायरेक्टली ऐसे लिख दीजिएगा 0। तो यहाँ पर आप लिख दीजिएगा सी की वैल्यू 0। अब ये आपको निकालना है डेज, नंबर ऑफ डेज। तो 26 जनवरी है भैया, हम 1 जनवरी से काउंट करते हैं, हमसे पूछा गया है 26, तो यहाँ पर आप ऐसे डायरेक्टली 26 लिख सकते हो या फिर इसको 7 से डिवाइड करके, तो यहाँ पर ऐसे आप 26 भी लिख सकते हो। और इसको जब आप 7 से डिवाइड कर दोगे तो सात या इक्कीस, नंबर ऑफ डेज 5 आ गया। अब इसको ऐसे लिख करके और 7 से डिवाइड कर देना है। तो इसको अब आप अलग-अलग भी जोड़ करके सॉल्व कर सकते हो या फिर अलग-अलग डिवाइड करके जोड़ के 7 से डिवाइड कर सकते हो। तो हमने बताया जिनका सम 7 हो जाएगा वो अपने आप कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो ये सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ये कैंसिल आउट हो गया, फाइव प्लस फाइव टेन हो गया। 10 को जब 7 से डिवाइड करोगे तो यहाँ से आ जाएगा थ्री, सेवन वन जा सेवन, यहाँ से रिमाइंडर आ गया थ्री। और इस थ्री पर आप लोग जानते हुए हमने बताया था कि जीरो पर रविवार, वन पर सोमवार, दो पर मंगलवार और तीन पर बुधवार। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का क्या हो गया आंसर दोस्तों, थ्री, यानी कि मंगल, सॉरी बुधवार। क्या हो गया, बुधवार। तो इस तरह से आप लोगों ने देखा दोस्तों कि कैसे हम लोग अगर इसको एक बार दो बार भी आप लोग ध्यान से प्रैक्टिस कर लोगे तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग किसी भी calendar से जो भी आपको डेट दे करके और ईयर दे करके क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि बताइए वो दिन कौन सा होगा, तो आप लोग आसानी से इसका आंसर कर पाओगे। करना क्या है, बेसिकली आपके पास फार्मूला है y plus L plus C D by seven, इसी को सॉल्व कर देना है और आंसर जो आएगा आप इसी के अकॉर्डिंग कर दीजिएगा। तो आई होप दोस्तों ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। अब हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद साथियों।